दोस्तों, मेरा नाम है राहुल नामदेव, आप देख रहे हैं Namdev ji Technical. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑनलाइन रिजर्वेशन के बारे में। दोस्तों, online ticket अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं IRCTC एप्लीकेशन, और बहुत सारे हमारे भाई बहनों को नहीं पता है कि IRCTC से ऑनलाइन अपने लिए रिजर्वेशन कैसे, अपने लिए टिकट कैसे बुक करते हैं। तो इस वीडियो का मेरा एजेंडा यही है, आज मैं उन भाई बहनों के लिए वीडियो बना रहा हूँ जिनको ये नहीं पता है कि IRCTC से कैसे अपने लिए टिकट बुक करते हैं। तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना, और अगर इस वीडियो में ज़रा भी जानकारी अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो अब हम चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और आपको IRCTC एप्लीकेशन के बारे में और IRCTC पे कैसे हम टिकट बुक करते हैं वो बताने वाले हैं। तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। अब हम चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो दोस्तों, मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। हम अपना IRCTC एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। आप इसको प्ले स्टोर से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। इसको ओके कर देना है, जो अलर्ट आएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऑप्शन आएंगे। हमको प्लान माई जर्नी पे क्लिक कर देना है। प्लान माई जर्नी पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको देख सकते हैं स्टेशन चूज़ करने हैं, कहाँ से कहाँ आपको यात्रा करनी है। तो जैसा कि मैंने ऑलरेडी सेलेक्ट कर रखा है ग्वालियर टू कटनी, मुझे इन्हीं दो स्टेशंस के बीच में यात्रा करनी है और मैं 9 फरवरी 9 तारीख का कर लेता हूँ सेलेक्ट और मैं सर्च कर देता हूँ ग्वालियर टू कटनी। आप इसको चेंज कर सकते हैं, आपको जहाँ जाना है, आप दिल्ली मुंबई कुछ भी आप स्टेशन का नाम डाल सकते हैं। तो सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद ये लिस्ट आ जाएगी। आप देख सकते हैं ट्रेन के नाम और टाइम और टाइम आ गया है। आपको कौन सी टाइम पे कौन सी ट्रेन कराना है आप सबको चेक कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं N Z M B J P Nizamuddin से जबलपुर तक जाने वाली ट्रेन में मैं देख लेता हूँ। मैं थर्ड एसी में चेक कर लेता हूँ। थर्ड एसी में 9 तारीख को देख सकते हैं इकसठ सीटें अवेलेबल हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मुझे इसी ट्रेन में रिजर्वेशन कराना है। तो जैसे मैंने क्लिक करा तो एक बार मुझे लॉगिन का बोल रहा है, तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ, क्योंकि मैंने पहले लॉगिन नहीं किया था इसीलिए बाद में लॉगिन करना पड़ा। 9 फरवरी को इकसठ सीटें अवेलेबल हैं। I agree पे क्लिक कर देना है, उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हैं ये वाले पेज पे आप आ जाएंगे। आपको, आपको क्या करना है, आपको ऐड न्यू पे क्लिक कर देना है और आपको पैसेंजर का नाम डालना है। जैसे कि मैं अपनी मम्मी का रिजर्वेशन कर रहा हूँ तो उनका नाम डाल देता हूँ, उनका एज डाल देता हूँ। सिंपल सी चीज़ें होती हैं। और फीमेल पे क्लिक करके आप सीट भी चूज़ कर सकते हैं, अपर लोअर या फिर जो भी आपको करना है। मैंने लोअर चूज़ कर दिया। अभी हम क्या करेंगे, ऐड पैसेंजर पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना होगा, जो भी आपको मोबाइल नंबर डालना है जिस पे आप चाहते हैं कि रिजर्वेशन का मैसेज आए, आप वो यहाँ पे डाल सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे मैं एड्रेस डालना पड़ेगा, तो जहाँ भी हम जा रहे हैं उसका, उस लोकेशन का मैं एड्रेस डालना है, सिटी का नेम और एड्रेस और उनका पिन कोड जो आता है उस सिटी का वो डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, जल्दी से मैंने थोड़ा सा स्किप कर दिया है। अभी मैं क्या करूँगा, एक और पैसेंजर को ऐड करूँगा, मैं अपने भाई का भी उसमें ऐड कर रहा हूँ। एक ही बार आप दो लोगों का रिजर्वेशन कर सकते हैं, आप कितने लोगों का भी कर सकते हैं, जितना आप चाहें, जितना आपकी मर्जी है। मैं दो लोगों का कर रहा हूँ, भाई का भी मैंने ऐड कर दिया है। और आप देख सकते हैं ऐड न्यू का ऑप्शन अभी भी आ रहा है, आप जितने चाहे उतने लोगों को ऐड कर सकते हैं। एड्रेस मैंने ऑलरेडी डाल रखा था। अभी पेमेंट के लिए हम क्या करेंगे, पे थ्रू भीम यूपीआई पे क्लिक कर देंगे और नीचे आ रहा है ट्रैवल Insurance, इस पर भी हमें यस कर देना है। उसके बाद रिव्यू जर्नी पे क्लिक करना है। अभी हम देख सकते हैं पेमेंट वाले ऑप्शन पे हमें रिडायरेक्ट कर देगा सत्रह सौ चौरासी रुपये। अभी हम देखिए हमें इस पर क्लिक कर देना है, कैप्चा हमारा वैलिडेट हो चुका है, यस पे क्लिक कर दिया। अब आप देख सकते हैं हमें पेमेंट करना है सिंपल सा, भीम यूपीआई पे टिक करके हमने यस कर दिया और रोज़र पे पे क्लिक करके हमने नेक्स्ट कर दिया। अब आप देख सकते हैं हमारा यूपीआई वाला गूगल पे ओपन हो चुका है। इसमें भीम यूपीआई का आप देख सकते हैं ऑप्शन आ रहा है, गूगल पे का ऑप्शन आ रहा है। तो मैं गूगल पे पे यूपीआई पे क्लिक करके मैं अपना यूपीआई आईडी डाल देता हूँ। मैंने ब्लैक कर रखा है ताकि मेरा कोई आईडी ना देख पाए। और जैसे ही मैंने अपना आईडी डाल के नेक्स्ट किया तो मेरा ये पेमेंट के लिए ऑप्शन आ गया सत्रह सौ चौरासी रुपये। मैं इसको पे कर देता हूँ और ये पेड हो चुका है गूगल पे पे आप देख सकते हैं। अब मैं दोबारा से अपना IRCTC application open कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग एंड पेमेंट, ये पेमेंट हो चुका है और आप इस टिकट को ईजिली सेव कर सकते हैं। देख सकते हैं मेरा टिकट कंफर्म हो चुका है, बी फाइव में सीट कंफर्म है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।